नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है 5G track solution में। और इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं बाजरा से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट कीज है उनके लिए हम आपके लिए एक सर से मिला मिला रहे हैं। हम आपको जो सर आपको बताएंगे इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। सर एग्रीकल्चरिस्ट है, तो सर पहले तो आप आपका परिचय करा दीजिए कि आपने अब तक जीरो से कैसे यहाँ तक पहुँचे।
धन्यवाद सर। अ, सबसे पहले मैं अपना परिचय दे देता हूँ। मेरा नाम है दुर्गा शंकर मीणा और मैं तकनीकी सहायक पद पर कार्यरत हूँ कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर के अंदर। और आज मैं सर मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर प्लीज़ बाजरे के बारे में अ, मुझे अ, कुछ जानकारी चाहिए, तो मैंने आज समय निकाल के सर को अ, इसलिए तैयार हो गया हूँ कि बाजरे में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं जो मतलब एक अ, किसी भी किसान के लिए ज़रूरी होते हैं या कोई भी स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी होते हैं और वो जा, उनको जानना क्यों ज़रूरी है। तो आज हम आगे इस वीडियो के अंदर हम वही Discuss करेंगे कि बाजरा के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स क्या हैं और इसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ हैं जो एक किसान को ध्यान रखनी चाहिए ताकि वो अच्छे से अच्छा बाजरा उत्पादन कर सके। तो सर बत
धन्यवाद सर, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों मैं हमें ये यहाँ पर ही इस वीडियो में यही बात करेंगे कि जो किसानों के लिए भी इम्पोर्टेंट हो और अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के लिए भी इम्पोर्टेंट हो, तो वही हम बात करेंगे इसमें।
जी जी जी
तो सबसे पहले तो सर आप शुरू से लेकर जैसे कि bajra ki kheti करते हैं वहाँ से लेकर कटाई तक के आपको हर पॉइंट वाइज आप स्टेप बाय स्टेप बता दीजिए कि भाई किसान के लिए क्या इम्पोर्टेंट रहता है और जैसे स्टूडेंट के लिए भी इसमें से क्या इम्पोर्टेंट रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी सर, तो सबसे पहले अपन बाजरे की बात करते हैं तो बाजरे के बारे में ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि बाजरा की फसल क्या है, इसका क्या एरिया है, क्या प्रोडक्शन है और क्या प्रोडक्टिविटी है। तो मैं आपको बता दूं, बाजरा भारत के अंदर eight six point five million hectare area के अंदर लगभग उगाया जाता है और इसका प्रोडक्शन है लगभग eight point six nine million ton इसका प्रोडक्शन है। और इसकी प्रोडक्टिविटी की बात करें तो बारह सौ तिरसठ के जी पर हेक, पर हेक्टर इसकी प्रोडक्टिविटी है।
अच्छा सर।
और बाजरे बाजरा मुख्य रूप से राजस्थान के अंदर जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर और पश्चिमी राजस्थान के एरिया में अच्छी तरह से उगाया जाता है। और यहाँ के अगर राजस्थान में बात करें अपन एरिया और प्रोडक्शन प्रोडक्शन की, तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा एरिया बाजरे का बाड़मेर के अंदर है। और और जबकि प्रोडक्शन की बात करें अपन तो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा है अलवर ज़िले के अंदर।
अच्छा सर।
अलवर ज़िले के अंदर इसलिए है क्योंकि वहाँ पर बरसात अच्छी होती है बाजरे की और ज़मीन अच्छी है, तो वहाँ पर इसका उत्पादन अच्छा आता है।
अच्छा सर, तो सर आप सबसे पहले ये बताइए कि यहाँ आप अगर बुआई करने से पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा बीज। तो बीज कौन सा बीज अच्छा रहता है, जैसे घर में रहता है वो, या फिर हाइब्रिड बीज अच्छा रहता है?
हुँ, हुँ।
ये तो सबके अलग अलग क्वालिटी है और अलग अलग अपने हिसाब से स्टेबिलिटी है।
बिल्क बिल्कुल सर। हुँ।
तो उस
देखो दोस्तों मैं अगर अपन बीज के बारे में बात करें तो अ, सबसे पहले बीज वो चीज़ है जो भी मतलब अगर आप अच्छी क्वालिटी का बीज उत्प अ, काम में लेते हो, अच्छी किस्म का बीज काम में लेते हो, तो आपका उत्पादन वैसे ही सामान्य किसानों से या सामान्य लोगों से अच्छा होता है। बीज का अ, किसी भी क्रॉप के अ, उपज में बीज का महत्वपूर्ण योगदान होता है। एक अच्छी क्वालिटी का बीज उपयोग में लेने पर 15 से 20% उत्पादन अधिक होता है।
अच्छा सर।
तो अपन को प्रमाणित किसान को बुआई के लिए प्रमाणित बीज ही काम में लेना चाहिए, क्योंकि प्रमाणित बीज के अंदर ये सभी मानकों को पूरा करता है। इसमें भौतिक शुद्धता और आनुवंशिक शुद्धता मेंटेन रहती हैं। इसमें किसी प्रकार के और दूसरे बीज नहीं होते हैं, नहीं होते दूसरी को वो एकदम सही बीज होता है और इसमें अंकुरण प्रतिशत भी अच्छा होता है। इसलिए इसी बीज को लेना चाहिए या फिर किसी विश्वविद्यालय से ट्रूथफुल बीज आता है, वो भी मतलब अच्छा बीज माना जाता है। वैसे बीज की बहुत सारी क्लास होती है, जैसे ब्रीडर सीड होता है, फाउंडेशन सीड होता है, उसके बाद में सर्टिफाइड सीड होता है। तो इसलिए किसानों को सर्टिफाइड ही सीड मिल पाता है और सर्टिफाइड सीड से आप अच्छा काम लेकर अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। और मैं अब सर से रिक्वेस्ट करूँगा कि मतलब किसानों को बीज से ही नहीं, बीज के बाद में भी इसका बीज उपचार भी ज़रूरी हो जाता है सर।
अच्छा।
तो क्योंकि बीज को आपको चाहे अपन ने काम लिया हो, लेकिन अपन देखते हैं मिट्टी के अंदर बहुत सारी प्रकार की बीमारियाँ वगैरह रहती हैं। तो चाहे आप अच्छी क्वालिटी का बीज की बुआई करते हो, फिर भी वो बीमारियाँ बीज को पकड़ लेती है, पौध को पकड़ लेती है और उसको क्षतिग्रस्त करके किसान के उत्पादन को कम कर देती हैं।
जी सर।
तो मैं अगर बीज बीज उपचार की बात करें तो अपन को उपचार, बीज उपचार के लिए कार्बेंडाजिम नामक दवा का उपयोग किया जाता है। इसके लिए इसकी क्वांटिटी रखी जाती है तीन ग्राम प्रति किलो के हिसाब से काम लेते हैं।
जी सर।
अब आपके ऊपर डिपेंड कर पड़ती है, उसके ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप कितना भी बीज लो, उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हो। एक किलो के लिए तीन ग्राम काम लेते हैं। वैसे एक हेक्टेयर में बाजरा चार से पाँच किलोग्राम लिया जाता है, तो मतलब उसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बारह से पंद्रह ग्राम दवा काम ले सकते हैं।
जी सर। तो सर इसके बाद में हम नेक्स्ट बात करेंगे कि जैसे अगर बीज के बाद में अगर बुआई करनी है तो बुआई के लिए डायरेक्ट बीज को फेंक कर बुआई करते हैं या फिर ड्रिलिंग वाली मशीन से बुआई करते हैं, तो इनमें से कौन सा बेस्ट रहता है?
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। सर देखो, पुरानी विधि है ब्रॉडकास्टिंग विधि, जो आप छिड़कवा विधि भी बोलते हैं उसको, और जो अभी नए टेक्नोलॉजी आ गई अभी नए ज़माने में, तो अभी सीड ड्रिल के माध्यम से बुआई की जाती है। क्योंकि सीड ड्रिल के से क्यों की जाती है, क्योंकि सीड ड्रिल से बुआई करने पर एक तो बीज की आवश्यकता कम होती है और बीज एक प्रॉपर प्रॉपर पैटर्न के अंदर बोया जाता है। जैसे कि रो टू रो आप देख पा रहे हो ये यहाँ पर बोया हुआ है बाजरा। तो ये बाजरे से बाजरे के बीच की दो लाइनों के बीच की दूरी 45 से 60 सेंटीमीटर रखी जाती है और पौधे से पौधे के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर रखी जाती है।
जी सर, बिल्कुल।
अगर इस पैटर्न के अंदर अगर आप बाजरा बोते हो तो आपकी उपज अच्छी मिलती है, लेकिन ऐसी भूमि जहाँ पर उबड़ खाबड़ हो वहाँ पर मतलब सीड ड्रिल काम लेना पॉसिबल नहीं, तो वहाँ पर अपन ब्रॉडकास्टिंग मेथड से बाजरा की बुआई कर सकते हैं। ये लेकिन ये चीज़ें, ये विधि ज़्यादातर फॉलो वहाँ की जाती है जो पश्चिमी राजस्थान में जहाँ भूमि उबड़ खाबड़ है वहाँ पर ब्रॉडकास्टिंग मेथड काम लेते हैं, लेकिन ऐसे क्षेत्र जहाँ समतल हैं वहाँ पर सीड ड्रिल के माध्यम से ये ली जाती हैं। और ब्रॉडकास्टिंग मेथड के अंदर एक नुकसान ये भी है क्योंकि उसमें ज़्यादा बीज लगता है किसान का, तो इसलिए उसकी लागत बढ़ जाती है। इसलिए किसान को अगर उसकी भूमि समतल है तो सीड ड्रिल ही काम लेनी चाहिए।
तो सर फिर आपको बहुत बहुत धन्यवाद ये सब हमारे प्रश्नों का जवाब देने के लिए।
जी जी।
फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि अगर हमने बुआई कर दी उसके बाद में अंकुरित होगा बाजरे का बीज और पौधा होगा तैयार, और पौधा तैयार होके वो पूरा बड़ा भी होगा, फसल भी पकेगी।
हम्म हम्म। जी जी जी।
जैसे कि एक इंसान के इंसान बच्चे के रूप में पैदा होता है और फिर वो बड़ा होता है, उसमें भी ऐसे उसी तरीके से रोग होते हैं, सब उसको परिस्थितियों का विरोध मतलब विषमताएं उसको सहन करनी पड़ती है।
बिल्कुल सर, तो जी सर, जी सर।
उसी प्रकार पौधे को भी, बाजरे के जो पौधा है उसको भी सहन करनी पड़ती होगी।
बिल्कुल। तो सर सर बात कर रहे हैं कि बाजरे की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, कि कोई भी बच्चा पैदा होता है तो उसके अंदर क्या-क्या फेजेज होती हैं, क्या-क्या वो एक छोटी अवस्था से लेकर बड़ा होता है तो उसके बीच में बहुत सारा उसकी लाइफ साइकिल के अंदर बहुत सारे परिवर्तन आते हैं। जैसे ग्रोथ लेकर उसके लिए क्या मतलब ग्रोथ के दौरान क्या-क्या जरूरी होता है, क्या इरिगेशन लगता है, क्या खाद फर्टिलाइजर वगैरह जो भी है, वो बहुत सारी उन चीज़ों का ये सर जिक्र करना चाहते हैं।
जी सर।
तो सबसे पहले अपन आते हैं कि बाजरे के अपन ने भी बात की थी बीज उपचार। बीज उपचार हो जाने के बाद में व्यक्ति किसान को ज़रूरी हो जाता है कि वो मतलब अच्छी तरह से खेत तैयार करे और उसकी उचित समय पर बुआई करें।
जी सर।
तो सर दोस्तों मैं बता दूं, बाजरे की खेत की तैयारी करने के लिए गर्मियों में ही खेत को एम बी फ्लोक से जुताई कर दे। उसके बाद में जब बारिश के एक महीना पहले होने से पहले क्रॉस हेरो चलाकर और क्रॉस हेरो चलाकर और क्रॉस कल्टीवेटर कर दे, उसके बाद में लेवलिंग कर दे, क्रॉस कल्टीवेटर छोड़ दे।
कल्टीवेटर।
जब हल्की बारिश हो जाए तो उसके बाद में लेवलिंग करके अच्छी तरीके से बाजरे की बुआई कर सकते हैं। और इसकी बुआई का उचित समय रहता है मध्य जून से लेकर जुलाई का तीसरे सप्ताह। लेकिन जुलाई के दूसरे सप्ताह में अगर बुआई करते तो बाजरे का उत्पादन अच्छा रिकॉर्ड किया गया है। जनरली किसानों से मैंने पूछा था, पश्चिमी राजस्थान में हमने फलोदी, शेरगढ़ और मंडोर, मथानिया, तिवरी, इन क्षेत्रों में मैंने विजिट किया, जैसलमेर के पोखरण वगैरह। तो यहाँ पर हमने देखा कि जुलाई के मध्य सप्ताह के अंदर उपज अच्छी रिकॉर्ड की गई।
जी सर।
अब इसके बाद में बात आ जाती है कि बुआई का हो गया, तो बुआई के बाद में भी देखो इसमें आ, आती है कि कौन-कौन से खाद काम में लिए जाते हैं और कितनी खाद ली जाती है। तो दोस्तों मैं बता दूँ कि खाद <clears throat> के लिए इसमें नाइट्रोजन, यूरिया, डीएपी और अ, का काम लिया जाता है। जनरली इधर किसान यही लेते हैं और अच्छा उत्पादन भी मिलता है इससे। तो अगर आपके पास सिंचित हैं, आपके पास पानी, अगर आपके एरिया के अंदर बरसात अच्छी होती है, ऐसे एरिया जहाँ पर मतलब छः सौ मतलब साठ सेंटीमीटर बरसात होती है, यानी कि छः सौ एम बरसात होती है, उन क्षेत्र में आप साठ से नब्बे किलोग्राम यूरिया काम ले सकते हो और <clears throat> चालीस किलो चालीस किलोग्राम डीएपी काम ले सकते हो।
जी सर। सही है सर।
और ऐसे क्षेत्र जहाँ से मतलब छः सौ एम से कम बरसात होती है तो वहाँ आप तीस से साठ किलोग्राम यूरिया और बीस से तीस किलोग्राम डीएपी काम ले सकते हो। लेकिन ऐसे क्षेत्र जहाँ पर बारिश पच्चीस सेंटीमीटर होती है, यानी कि दो सौ पचास एम एम होती है, उस एरिया के अंदर आप पंद्रह से बीस किलोग्राम यूरिया और पंद्रह से बीस किलोग्राम डीएपी काम ले सकते हो।
जी सर। तो ये सर ने आपको बताया, खाद के बारे में बताया और आपको बीज के बारे में बताया, पौधे के बारे में बताया। इसी प्रकार सर आगे जाके पौधे में जब पकने को फसल तैयार होती है पकने के टाइम पर, तो उसी टाइम पर भी रोग होते हैं और खरपतवार भी होती है इसमें।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल सर, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं, जैसे सर पूछ रहे हैं कि इसमें जैसे कोई भी फसल होती है तो फसल की बुआई करने के बाद में बहुत सारी खरपतवार हो जाते हैं और खरपतवार से बहुत सारा नुकसान हो जाती है, अच्छी फसल नहीं होती है।
और
देखो दोस्तों मैं बता दूं, खरपतवार से लगभग किसी भी फसल के अंदर चालीस प्रतिशत तक नुकसान कर सकती हैं। अगर किसी की कोई भी फसल का अगर एक कुंटल उत्पादन होता है तो उसमें चालीस किलो तक का ही नुकसान कर सकते हैं, यानी कि आपको अगर खरपतवार से ग्रसित हो गए तो साठ किलो ही मिलेगा। तो ये खरपतवार का खरपतवार को मैनेज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है इकोनॉमिक दृष्टि से।
सही है सर।
तो इसको देखो दो आ, मतलब इसको इसकी दो तीन विधियां हैं, उससे इसे मैनेज किया जा सकता है। पहली विधि है कल्चरल होता है, कल्चरल मैनेजमेंट, जिसमें अपन निराई गुडाई करके कर सकते हैं। दूसरा है जिसमें अपन रासायनिक दवाइयों का प्रयोग करके काम ले सकते हैं, और तीसरा है बायोलॉजिकली। लेकिन अपने पश्चिमी राजस्थान के अंदर जनरली दो ही विधि काम ली जाती हैं।
जी सर।
पहली विधि तो है कल्चरल, जिसे निराई गुडाई कस्सी के माध्यम से आप निराई गुडाई कर सकते हो, और दूसरी है जो मतलब केमिकल, जो केमिकल में इसमें काम लेते हैं एट्राजीन नामक दवा का काम लेते हैं।
जी सर।
ये दवा 500 ग्राम एआई प्रति हेक्टेयर के हिसाब से काम में ली जाती हैं। इस दवा को उपयोग उस समय किया जाता है जब बुआई कर दे और जब बाजरे की बुआई हो जाती है और अंकुरण होने से पहले इसको काम में लिया जाता है।
जी सर।
और ये अधिकांश ब्रॉडली नहीं नैरो लीव्स खरपतवार को ख़त्म कर देता है। इस प्रकार आप हल्की फुल्की निराई गुडाई करके आप अच्छी फसल ले सकते हो।
जी सर, तो आपसे सर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा कि बाजरे की फसल जैसे पक जाती है, तैयार हो जाती है, तो इसका तैयार होने के बाद में इसे क्या फूड तैयार किया जा सकता है?
हम्म। बिल्कुल सर।
मतलब जो अभी मार्केट में नहीं है या फिर जैसे गेहूं से भी अच्छे तरीके के प्रोडक्ट बन जाते हैं, ऐसे इनके बन सकते हैं क्या?
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल सर, जैसा कि जैसा कि आपने चर्चा की, लेकिन मैं इसके पहले एक बात और बताना चाहूँगा कि ये आपकी ये अपनी लास्ट स्टेज आ जाती है कि अपन जब बाजरा पक जाता है, अपने पास ग्रेन आ जाता है, तब इस चीज़ का जिक्र करते हैं।
तो उनके बारे में।
लेकिन इसके पहले अपन ने बात किया था अभी खाद के बारे में, तो इसके बाद में किसानों को आती है कि इरिगेशन कब कब देनी चाहिए फसल के अंदर, तो मैं इरिगेशन के बारे में बता देता हूँ आपको।
हाँ सर। हाँ हाँ हाँ।
तो इरिगेशन दोस्तों बाजरे में तीन तीन क्रिटिकल इरिगेशन होती हैं जहाँ पर बाजरे को पानी दिया जाना चाहिए। सबसे पहले तो अपन कर लेते हैं बाजरे की बुआई अपन को उसी समय करनी है अगर जब अपने खेत में अंदर प्रॉपर नमी है, उचित नमी है, तभी अपन बुआई करें। अगर नमी नहीं हो तो अब भी बुआई करके अपने पास पानी की व्यवस्था होना चाहिए ताकि अपन स्प्रिंकलर के माध्यम से या फ्लड दे सकें, तभी बाजरा का उचित अंकुरण होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अपन इरिगेशन की बात करें तो इरिगेशन में सबसे पहले तो बुआई के टाइम पे है पहली इरिगेशन जो जर्मिनेशन के लिए ज़रूरी होती है। दूसरी इरिगेशन है जब ये अभी आप देख पा रहे होंगे, ये अभी ये टिलरिंग स्टेज के अंदर है, जब कल्ले फूटते हैं तब अपन को देना चाहिए, इसे इंग्लिश के अंदर टिलरिंग बोलते हैं।
अच्छा सर।
लेकिन कल, कल जब कल्ले फूटते समय इरिगेशन देना चाहिए।
अच्छा सर।
उसके बाद में <clears throat> जो बाल, बाली बनते समय इसके इरिगेशन देना चाहिए। और उसके बाद में जब दाने बन रहे हो सिट्टे के अंदर, बाली के अंदर, तब इसमें इरिगेशन देनी चाहिए।
जी सर।
और इसके बाद इरिगेशन के बाद में आता है, इसमें इसके दौरान बहुत सारी बीमारियां भी लग जाती है जब क्रॉप बड़ी हो जाती हैं। जैसे आप तीन तीन इरिगेशन देते हो तो लगभग क्रॉप हो जाती है पैंसठ पैंसठ दिन के आसपास की हो जाती हैं। तो उस दौरान इसमें मतलब आपके बहुत सारी बीमारियां और कीड़े भी लगना शुरू हो जाते हैं। तो अपन सर अभी पूछ रहे थे कि मतलब कौन-कौन सी बीमारियां और कीड़े लगते हैं, तो मैं कीड़ों के बारे में, कीड़ा मुख्य रूप से इसमें दो प्रकार के कीड़े लगते हैं। एक, एक, एक कीड़े का नाम है कातरा, दूसरे का नाम है वाइट गर्व और तीसरे का नाम है टर्माइट। और अ, इसमें वो, वो भी लगता है जिसे टिड्डा लुकस्ट भी आता है, वो भी इसमें लग जाता है। ये जनरली प्रॉब्लम कभी-कभी होती है, लेकिन जनरली दो, ये दो से तीन कीड़े लगते हैं। एक तो जिसमें हो गई दीमक हो गई, सफ़ेद लट हो गई और कातरा हो गया, ये मुख्य रूप से इसको नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसके नियंत्रण कैसे करें? देखो कातरा क्या करता है, पत्तियों को कुतर देता है। तो इसके लिए मेथिल पैराथियान डस्ट टू परसेंट के हिसाब से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टर काम लेते हैं।
जी सर।
तो इस प्रकार इस कीड़े को नियंत्रण किया जा सकता है। अब जैसे सफ़ेद लट की बात करें तो सफ़ेद लट को नियंत्रण करने के लिए आप क्लोरो क्लोरोपायरीफॉस दवा का चार लीटर प्रति हेक्टर के हिसाब से इरिगेशन के पानी के साथ देने पर इसका नियंत्रण हो जाता है।
जी सर।
या फिर क्यूनालफोस क्यूनालफोस दवा आती है, उसको भी अपन काम ले सकते हैं इसके लिए।
अच्छा। जी सर।
तो दोस्तों यहाँ तक की बात हो चुकी है कि
और एक रह गया दीमक, सॉरी दीमक की बात, दीमक रह गया था। तो दीमक या इसकी जड़ों में लग जाता है और जैसे मॉइस्चर की कमी होती है बाजरे में, पश्चिमी राजस्थान या ऐसे क्षेत्र जहाँ पर पानी बरसात कम होती है तो जैसे मिट्टी सूखती है तो दीमक खाना शुरू कर देती हैं। तो इसको लिए दीमक को कंट्रोल करने के लिए इरिगेशन देनी चाहिए और इरिगेशन वाटर के साथ, पानी के साथ, सिंचाई पानी के साथ आपको क्लोरोपाइरीफॉस दवा को चार लीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से देना चाहिए। इस प्रकार इस कीड़े से आप निजात पा सकते हो, इससे मुक्ति पा सकते हो।
जी सर। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे, सर ने लगभग लगभग सारे टॉपिक बता ही दिए हैं। तो सर प्रोडक्शन के लिए बात करी थी मैंने, अगर अगर कोई ऐसा हो, कोई फूड बनता हो इससे तो वो भी बता दीजिए।
देखो सर, इसमें सबसे प्रोडक्शन की अगर मैं बारे प्रोडक्शन के साथ साथ में एक सबसे पहली बात आ जाती है कि किसान भाइयों को देखो सारी चीज़ें बता दी, लेकिन इस वीडियो के अंदर एक मिसिंग रहा है, वो टॉपिक है वेराइटी।
जी सर।
कि देखो किसी भी क्रॉप को लेने के लिए वेराइटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है कि अगर आप अच्छी किस्म की वेराइटी काम में लेते हो तो आप अच्छा उत्पादन ले पाते हो। तो मैं वेराइटी बता देता हूँ। तो बाजरे के लिए वर्तमान समय में अभी जो पश्चिमी राजस्थान के लिए जो वेराइटी चल रही है उसका नाम है एम पी एम एस सत्रह और इक्कीस। इस वेराइटी की खासियत बातें हैं, एक तो एक इस इस क्लाइमेट के अंदर अच्छे से पनप जाती हैं और ये इसका उत्पादन 26 से अट्ठाईस कुंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से आता है और चारे की उपज भी इसकी अच्छी खासी होती है।
जी सर।
ये मतलब एक इकसठ कुंटल से लेकर उनहत्तर कुंटल तक होती है, यानी कि sixty one to sixty nine quintal प्रति हेक्टर इसमें चारे की उपज उपज आती है। तो किसानों के लिए ये बाजरा पश्चिमी पश्चिमी क्षेत्र के किसानों के लिए बाजरा एक मिराकल है, मतलब चमत्कारी बाजरा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि है इसमें वो गुण है, वो सभी गुण विद्यमान है। एक तो ये होता है मीठा, जो पशु खाना इसको बहुत पसंद करते हैं। दूसरा इसका दाना होता है, वो दाने की क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और खाद्यान्न में भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
जी सर।
तो ये मतलब खाने की दृष्टि से बहुत अच्छा बाजरा माना जाता है। अब बाद में दूसरी वेराइटी की बात कर लेता हूँ, एम पी एम एच इक्कीस, एम पी एम एच सत्रह के बाद में इक्कीस वेराइटी। तो इक्कीस वाली वेराइटी के अंदर उपज आती है चौबीस कुंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से और इसकी चारे की उपज आती है अड़तालीस कुंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से। इसलिए ज़्यादातर किसान इसको ही एम पी एम एच सत्रह को ही उगाना इस क्षेत्र में प्रीफर करते हैं, क्योंकि इसकी उपज तो अच्छी आ रही है और चारे की उपज भी अच्छी आ रही है, यानी कि दाने प्लस चारे की उपज अच्छी आ रही है। और पश्चिमी राजस्थान में देखो ये है कि इधर पशुपालन अच्छा करते हैं तो चारे की डिमांड वैसे बढ़ जाती है, तो उस दृष्टि से भी ये मतलब काफ़ी अच्छा साबित होता है।
बिल्कुल।
अब मैं इसकी बात कर लूँ, उपज आपको ऐसे जाने गए होंगे, इसकी एवरेज उपज अगर आप कोई सी भी वेराइटी काम लेते हो तो इसके लिए उपज आता है बीस कुंटल से लेकर तीस कुंटल के मध्य इसकी आती है एवरेज।
अब वो वेराइटी के ऊपर डिपेंड करती हैं, लेकिन जनरली इसी सेगमेंट के अंदर इसकी उपज रहती है। अगर आप अच्छा प्रबंधन करते हो तो आपको ये उपज मिल जाती है। और इसके अब आप बात कर लेते हैं इस बात इस, इस नेक्स्ट टॉपिक में, जैसे कि इसकी यील्ड के, इसकी प्रोसेसिंग और मार्केटिंग कैसे करें। कि दोस्तों किसी भी फसल से चाहे आप कितने अच्छा उत्पादन कर लो, लेकिन उससे अच्छी इनकम पाने के लिए, अच्छी आय करने के लिए उसकी ग्रेडिंग करना, उसकी मार्केटिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो मार्केटिंग के लिए आपको ग्रेडिंग की बहुत ज़रूरी हो जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस फसल की ग्रेडिंग करके आप बाज़ार में बेचते हो तो आपको सामान्य किसानों से अच्छे भाव मिलते हैं और आपको अच्छी आमदनी मिल जाती है।
जी सर। बिल्कुल सर। बिल्कुल।
और दूसरी ऐसी है कि मार्केटिंग देखो प्रोसेसिंग आ जाता है। प्रोसेसिंग में आप क्या कर सकते हो, इसका जो दाना है इसको मतलब पीस का दलिया बना सकते हो, दलिया रूप में, जिसका मतलब आप जो छाछ के साथ में एक प्रोडक्ट बनता है जिससे मतलब राबड़ी के नाम से भी बोलते हैं और अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम से जानता है, लेकिन जनरली मेरे <laughs> मेरे घर पे इस प्रोडक्ट को राबड़ी बोलते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी और न्यूट्रिशनल होता है ये।
सर आप कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं?
मैं बेसिकली सर कोटा क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ और मैंने इधर देखा, मेरे को बहुत अच्छा लगा। इधर मैं 2018 में ज्वाइन किया था, लेकिन बहुत ही मतलब मेरा मन लग चुका है पूरी तरीके से और मैं खुश हूँ और <laughs> आगे भी मैं प्रोग्रेस कर रहा हूँ।
जी सर। बिल्कुल, बिल्कुल सर, आप बहुत आगे जाइए।
<laughs>
तो दोस्तों ये सब बातें आपको सर ने जो बताई वो आपके लिए हो सकता है किसी के लिए इम्पोर्टेंट नहीं हो, लेकिन किसी के लिए तो होगी क्योंकि ये तो आजकल राजस्थान में सभी जगह होता है बाजरा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लगभग लगभग सारे क्षेत्र में होता है जिसके जिस क्षेत्र में पानी की व्यवस्था पूरी है।
भारत के अंदर सर लगभग सबसे ज़्यादा भारत के अंदर सबसे अधिक बाजरा राजस्थान के अंदर ही होता है, क्योंकि पूरा पश्चिमी राजस्थान, क्योंकि सबसे बड़ा स्टेट राजस्थान है और पश्चिमी राजस्थान पूरा मरुस्थल है लगभग, और उसके अंदर पूरा बाजरा होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा एरिया राजस्थान का ही है बाजरा।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। तो दोस्तों फिर यहाँ तक बात हो चुकी है कि सब तक लगभग लगभग सारे क्वेश्चन हमने कर लिए हैं सर से बाजरे से रिलेटेड।
फिर भी दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन है, कोई कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, आप कमेंट करके सर को कमेंट कर सकते हो और सर मेरे से कांटेक्ट करके अब मैं आपको पूरी कोशिश करूँगा कि उसका रिप्लाई दूँ और अच्छा रिप्लाई दूँ, और ताकि आपकी समस्याओं का समाधान हो सके।
तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। उस
और मिलते हैं तब तक अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक धन्यवाद।
नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट क्रॉप के साथ आएँगे हम, आपको हर चीज़ के लिए सॉल्यूशन लेके आएँगे।
हाँ। हमारा टारगेट है कि हम हर क्रॉप के बारे में किसानों को या हमारे दोस्तों को अच्छी जानकारी दे, ताकि वो मतलब इन इन्फॉर्मेशन को काम ले सके, अच्छा काम कर सके।
अगर आप agriculture से रिलेटेड अगर आप स्टडी भी कर रहे हैं तो वो भी इसमें आपके लिए इम्पोर्टेंट है।
हम्म। हम कोशिश करेंगे स्टडी वाला भी टॉपिक या लेके आए उसको अलग से किया जाए, क्योंकि स्टडी वाला थोड़ा टेक्निकली अलग पोर्शन हो जाता है और इसको थोड़ा प्रैक्टिकली बताया जाता है।
ये सब बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो हम इस चीज़ को किसानों की दृष्टिकोण से ले रहे हैं।
तो दोस्तों ये जो हमारा मेन मोटिव तो यही था कि बाजरा मानव जीन जीवन के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है और क्या काम आ सकता है। सर ये भी और बता दीजिए।
बिल्कुल सर ने बहुत सर ने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है कि देखो कोई भी क्रॉप को किसान क्यों उगाना चाहिए, हाँ?
भाई उसका कुछ ना कुछ इम्पोर्टेंस होना चाहिए ना, तभी तो उगाएगा ना। अगर बिना ऐसे तो क्यों उगाएगा? अगर उसका न्यूट्रिशन इम्पोर्टेंस ही नहीं है, अगर उसकी कोई बाज़ार में बिकता ही नहीं तो क्यों उगाएगा उसको?
बिल्कुल सर, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मैं इसके बारे में बता दूँ कि बाजरा बाजरे के अंदर काफ़ी न्यूट्रिशनल दृष्टि से काफ़ी पौष्टिक होता है। देखो ये आयरन, जिंक, मैग्नीशियम, कैल्शियम आदि आदि न्यूट्रिशन से आदि पोषक तत्वों से भरपूर होता है और इसके अंदर ग्यारह पॉइंट फाइव पाँच परसेंट मतलब प्रोटीन पाया जाता है और सड़सठ परसेंट तक कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। वो <clears throat> इसलिए ये बहुत ही मतलब पौष्टिक होता है न्यूट्रिशनल दृष्टि से। और ये एक तो क्या है मतलब इसका जो दलिया वगैरह अपन जो काम लेते हैं वो इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और इसलिए इसको हेल्थ को भी अच्छी इम्प्रूव करता है।
जी सर। सर
कंपेयर टू गेहूँ, तो गेहूँ की बजाय अगर आप बाजरे का दलिया खाते हो तो आप एनर्जी में अलग ही फील कर पाओगे। मेरे जो मैं कंज्यूम करता हूँ फिर खुद के प्रैक्टिकली हिसाब से बता पा रहा हूँ।
अच्छा सर। सर ऐसा भी कोई अ, मानव के लिए डिसीज़ है जिसमें ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता हो बाजरा, खाने के लिए?
डिजीज मतलब बीमारी हैं जो मतलब देखो कोई भी व्यक्ति जैसे कोई भी बीमारी से ग्रसित होता है तो वो बहुत ही कमज़ोर हो जाता है।
हाँ, मतलब कि भई उस बीमारी में ये अच्छा काम करता है।
बीमारी के अंदर व्यक्ति कमज़ोर हो जाता है, लेकिन उसको लगभग एकदम इमीडिएटली एनर्जी चाहिए है तो उसको फ्रूट्स सबसे पहले फ्रूट्स एनर्जी देते हैं। इमीडिएट किसी भी अगर कोई भी व्यक्ति है तो उसको इमीडिएट एनर्जी चाहिए तो फ्रूट्स कंज्यूम करे। फ्रूट्स में भी जैसे डेट फार्म है और किशमिश हैं वगैरह हैं।
नहीं सर, इसका इसका मतलब कि इसका किसी पर्सनल बीमारी के लिए यूज़ होता है क्या कहीं पे?
या
ये क्वेश्चन था हमारा।
बीमारी तो देखो बीमारी कब क्यों होती है मैं ये बता दूं सबसे पहले। बीमारी ऐसे तो पर्टिकुलर इसका ऐसे नहीं होता कि ये उस बीमारी के अंदर काम आता है, फिर भी ले
हाँ, क्योंकि ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट का अ, काम होता है इस वजह से।
हाँ तो क्यों, क्यों एक तो इसे मतलब मिलेट्स, एक है मिलेट्स हैं, तो मिलेट्स हैं मोटा अनाज है, पहले भी अपने बड़े बुजुर्ग थे वो कंज्यूम करते थे मिलेट्स, ज्वार खाते थे, बाजरा खाते थे, क्यों खाते थे और हेल्दी भी रहते थे, काफ़ी लंबी आयु जीते थे। लेकिन धीरे धीरे ट्रेंड डाउन होता जा रहा है। आज गेहूँ खाता है, गेहूँ के अंदर ग्लूटीन होती है, तो ग्लूटीन क्या है वो आंतों के अंदर चिपक जाती है और वो इतना नहीं, और मोटापा बढ़ रहा है। आप देखते हो पूरे वर्ल्ड के लिए में बढ़ता जा रहा है मोटापा, एक बहुत बड़ी अंतर्राष्ट्रीय समस्या हो चुकी है। लेकिन जो मिलेट्स कंज्यूम करते हैं, बाजरा खाते हैं, तो उसमें मोटापे की बीमारी नहीं होती है, ये उसमें सबसे ज़्यादा काम में आता है।
जी सर।
लेकिन इसको ज़्यादा मात्रा में अगर आप ज़्यादा कंज्यूम करते हो तो इससे में <laughs> गंजापन और पेलाग्रा नामक डिजीज हो जाती है आपके। हाँ हाँ, अगर इसको ज़्यादा मात्रा मात्रा में कंज्यूम
अच्छा, इसी से? तो दोस्तों बचने के लिए ये सब ध्यान रखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो आप ज़्यादा कंज्यूम करते हो
नेक्स्ट ऐसे नए-नए आपको वैज्ञानिकों से मिलाएँगे और आपको नई-नई चीज़ों के बारे में बताएँगे। हम यहाँ पे कृषि से संबंधित है, जब तक कृषि से जुड़े रहते हैं, कृषि अ अ, के डिपार्टमेंट में हम जॉब करेंगे जब तक तो ये बताएँगे, फिर आगे वाले डिपार्टमेंट में जाएँगे तो आपको आगे की चीज़ें बता देंगे।
दोस्तों अगर आपको किसी भी अगर अन्य क्रॉप पर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तभी आप इसमें कमेंट कर सकते हो और हम को पूरी कोशिश करेंगे उसमें वीडियो बनाकर आपको मतलब उससे लाभान्वित करें।
कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
ठीक है।